नमस्कार दोस्तों, जिस प्रकार का परफॉर्मेंस रहा है टोक्यो ओलंपिक्स के अंदर इंडियन Hockey टीम का, जहां पर 41 साल के बाद हमने कोई मेडल जीता है, इसको लेकर अचानक से फिर से एक टॉपिक छिड़ गया है कि क्या जो Hockey है क्या वो हमारे देश का नेशनल स्पोर्ट्स के अंदर काउंट होता है कि नहीं होता है, मतलब कि कहीं cricket तो नहीं है, कबड्डी का क्या सिचुएशन है। इसको लेकर मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से सब कुछ क्लियर करना चाहता हूं कि Hockey को लेकर स्टेटस क्या है भारत के अंदर, इसको लेकर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने क्या बयान दिया है, तो काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप studyIQ को सपोर्ट करना चाहते हैं तो सिंपली वीडियो के नीचे यहां पर एक ज्वाइन का बटन है, इसको क्लिक करके आप बहुत कम दाम पर आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप देखोगे तो जो Hockey है वो कई बार ऐसा सोचा जाता है कि ये नेशनल स्पोर्ट है, National Game है। कई बार तो लोग ये भी सोच लेते हैं कि cricket इतना ज्यादा पॉपुलर है तो ये भी तो नेशनल स्पोर्ट हो सकता है, तो मे बी कबड्डी भी क्यों नहीं कह सकते, क्योंकि कबड्डी में अगर आप देखोगे तो सक्सेस रेट अभी तक बहुत ही बेहतरीन रहा है हमारा। तो इंटरनेट में ज्यादातर इस तरह की आपको चीजें देखने को मिलेंगी। स्पेशली मैं आपको बताऊं तो जब भी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त आता है, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त बेसिकली इस नेशनल स्पोर्ट्स डे के तौर पर हम इसको मनाते हैं। तो जब भी इस तरह का मौका आता है तो व्हाट्सएप पे बहुत सारे जो मैसेजेस हैं वो सर्कुलेट होने लग जाते हैं। और इनफैक्ट अभी भी अगर आप देखिए तो जिस प्रकार से Hockey की चर्चा होने लगी है तो अगेन व्हाट्सएप पे बहुत सारे मैसेजेस आएंगे नेशनल स्पोर्ट्स Hockey, या फिर हो सकता है कि एक दो दिन के बाद आपके पास कोई मैसेज आ जाए कि सरकार ने इसको National Game, नेशनल स्पोर्ट्स के तौर पर डिक्लेयर कर दिया है। तो इस तरह की चर्चा होती रहेगी, तो लेकिन आपको उससे भ्रमित नहीं होता है। एग्जैक्टली अगर आप देखो तो जो cricket है वो भी एक बहुत बड़ा कंटेंडर माना जा सकता है नेशनल स्पोर्ट्स के लिए, लेकिन क्या इसमें किसी प्रकार का ट्रुथ है? अगर मैं आपको Hockey और cricket का थोड़ा सा अंदाजा बताऊं तो पहले अगर आप देखेंगे तो cricket उतना ज्यादा पॉपुलर नहीं हुआ करता था। Cricket की पॉपुलैरिटी बेसिकली नाइनटीन एटीज़ के बाद, एग्जैक्टली हमने 1983 में जो वर्ल्ड कप जीता था उसके बाद से cricket इतना पॉपुलर हुआ और आज के डेट में जो सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, एम एस धोनी, सभी के नाम हमें देखने को मिलते हैं। तो ये बेसिकली पॉपुलैरिटी 1983 के बाद हमें देखने को मिलती है। लेकिन जहां तक Hockey का सवाल है ये तो बहुत लंबे समय से पॉपुलर रह चुका है। इनफैक्ट 1928 में भारत ने जब डेब्यू किया था उसके बाद अगर आप देखिए तो 8 गोल्ड मेडल हम ओलंपिक्स में जीत चुके हैं। मतलब आज तक किसी भी देश ने 8 गोल्ड मेडल नहीं जीता है। दूसरे नंबर पर आई थिंक शायद नेदरलैंड है जिसने पा-, 5 गोल्ड मेडल जीता है शायद, और टोटल हमारा मेडल जो है वो 11 आया था और अभी जो हमने ब्रॉन्ज जीता है इसको मिलाकर टोटल 12 मेडल्स आपको देखने को मिलेंगे Hockey के अंदर। और लास्ट टाइम जो हमें मेडल आया था वो 1980 में गोल्ड मेडल आया था मॉस्को ओलंपिक्स में। और क्योंकि इतने लंबे समय से जो Hockey है वो हमारे देश का पार्ट रहा है और उसका कल्चर के ऊपर काफी इंपैक्ट हुआ है और लेगेसी इतनी बेहतरीन रही है Hockey की, इसीलिए कई बार लोगों को कंफ्यूजन हो जाता है। इनफैक्ट मुझे तो शायद याद भी है बचपन में जब बुक्स वगैरह हम पढ़ा करते थे छोटे क्लासेस में, वहां पर भी कहीं ना कहीं बता दिया जाता था कि नेशनल स्पोर्ट, National Game जो है Hockey है। तो इस तरह की चीजें हमें देखने को मिलती थी। लेकिन Hockey मैं आपको बता दूं ये National Game नहीं है, ये नेशनल स्पोर्ट नहीं है और ना ही cricket है।
यहां पर अगर आप देखोगे 2012 में 10 साल की एक बच्ची है ऐश्वर्या, उनके द्वारा यहां पर आरटीआई एक फाइल किया गया था और पूछा गया था कि क्या जो hockey है वो नेशनल स्पोर्ट्स है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो ऐश्वर्या ने क्या किया था, डायरेक्टली पीएमओ को, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को यहां पर आरटीआई फाइल किया था। तो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने क्या किया, जो ministry of youth affairs and sports है उनको ये फॉरवर्ड कर दिया और उनके द्वारा तुरंत यहां पर रिस्पॉन्स आया और उनके द्वारा बोला गया कि अभी तक सेंट्रल गवर्नमेंट ने किसी भी स्पोर्ट को national game डिक्लेयर नहीं किया है, तो ये हमारा national game नहीं है ऑफिशियल तौर पर अगर आप देखिए। और इसके अलावा आगे चलकर 2020 में भी क्लैरिफिकेशन आता है। एक्चुअली क्या होता है, महाराष्ट्र के अंदर जो धुले डिस्ट्रिक्ट है वहां पर एक स्कूल टीचर हैं, उन्होंने आरटीआई में एक क्वेश्चन पूछा था और यह कहा था कि hockey को कब national game डिक्लेयर किया गया था, ऐसा उन्होंने डायरेक्टली पूछ लिया। लेकिन ministry of youth affairs and sports के द्वारा बोला गया कि सेंट्रल ने अभी तक कोई भी स्पोर्ट को डिक्लेयर नहीं किया है एज अ national game. और यहां पर जो रीजन बताया गया था मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स के द्वारा, उनका यह कहना था कि गवर्नमेंट चाहती है कि जितने भी स्पोर्ट्स हैं हम उसको प्रमोट करें, एनकरेज करें, और इसी की वजह से यहां पर हमने किसी को भी नेशनल स्पोर्ट का दर्जा नहीं दिया है। तो I hope कि इसमें अब आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए, किसी भी प्रकार का व्हाट्सएप मैसेज हो, कहीं हो, ध्यान रखिएगा national game कोई, कोई भी नहीं है, किसी को भी डिक्लेयर नहीं किया गया है सरकार के द्वारा। लेकिन क्वेश्चन आपके मन में आता है कि ये इतना डिफिकल्ट क्यों है, मतलब कि क्यों नहीं हम डिक्लेयर कर देते, ये तो आप डेफिनेटली सोचते होंगे, मन में आपके सवाल आता होगा। देखिए अगर आप भारत की डाइवर्सिटी देखिए, यहां पर 28 स्टेट्स हैं, 8 यूनियन टेरिटरीज, आप कंफ्यूज मत हो जाना, यहां पर जम्मू कश्मीर जो है आपका स्टेट से यूनियन टेरिटरी हो गया है, इसलिए 28 स्टेट्स हो गए हैं। तो बेसिकली इतना ज्यादा हाईली डाइवर्स हमारा डेमो, डेमोग्राफिक फीचर आपको देखने को मिलेगा, और इतने बड़े पॉपुलेशन में एक पर्टिकुलर स्पोर्ट को national game डिक्लेयर करना बहुत ज्यादा टफ है। मैं आपको कुछ एग्जांपल से बताता हूं, जैसे कि कुछ राज्य में आप देखिए, महाराष्ट्र हो गया, तमिलनाडु हो गया, वहां पर cricket बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट है और काफी पॉपुलर है। इसके अलावा गोवा, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में आप देखिए तो फुटबॉल पॉपुलर देखने को मिलेगा। Hockey, कबड्डी आपको जैसे पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, कबड्डी, hockey भी वहां पर देखने को मिलती है। उड़ीसा में आजकल hockey का काफी प्रचलन है। तो इस तरह से आपको अलग-अलग हमारे जो स्टेट्स हैं वहां पर स्पोर्ट्स की पॉपुलैरिटी देखने को मिलती है। तो इतने सारे स्पोर्ट्स के साथ अगर हम किसी को एक को डिक्लेयर करने जाएंगे तो डोंट यू थिंक कि अलग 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 जो स्टेट्स हैं उस पर ऑब्जेक्शन उठाने लगेंगे कि हमारे हमारे स्पोर्ट्स को क्यों नहीं national game डिक्लेयर किया जा रहा है। तो ये इतनी बड़ी प्रॉब्लम है और कहीं ना कहीं इसी की वजह से आप कह सकते हैं कि national game हमारे देश में डिक्लेयर नहीं किया गया है। लेकिन आपको क्या लगता है क्या डिक्लेयर करना चाहिए? अगर आप एक्सपर्ट्स की सुनिए, कई लोगों का कई बार बयान आता है कि अलग अलग क्राइटेरिया के माध्यम से हम इसको डिक्लेयर कर देते हैं। कुछ लोगों का कहना होता है कि यहां पर सक्सेस का क्राइटेरिया लेना चाहिए, मतलब जिस स्पोर्ट में हमें ज्यादा सक्सेस मिल रही है उसको नेशनल स्पोर्ट डिक्लेयर कर देना चाहिए। लेकिन क्या यह फिक्स रहेगा? आप सोच सकते हो सक्सेस आज के डेट में किसी किसी स्पोर्ट में, अब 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 hockey के hockey के टाइम जब हमारा हुआ करता था सक्सेस तो बहुत ज्यादा होता था, आज के डेट में हम उतना नहीं कर पा रहे हैं। ये तो आज जाकर हम ओलंपिक में ये ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं मेंस के द्वारा, तो cricket में आज के डेट में सक्सेस है, कल के डेट में जरूरी थोड़ी है कि cricket में होगा। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है। पॉपुलैरिटी, अगेन पॉपुलैरिटी भी आपको आपको मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि पहले जो Hockey है वो पॉपुलर हुआ करता था। अगेन पॉपुलैरिटी और सक्सेस दोनों एक साथ चलते हैं, जहां पर आपको सक्सेस मिलेगा पॉपुलैरिटी भी उस चीज की बढ़ जाएगी, तो ये भी तो चेंज होता रहता है। एक्सेसिबिलिटी एक, एक बताया जाता है क्राइटेरिया, कहने का मतलब है कि आ, कौन सा स्पोर्ट है जो कि बहुत सस्ता है, चीप है, आप उसको एक्सेस कर सकते हो, आपके पास कोई फैसिलिटी है कि नहीं है। तो फुटबॉल जैसे कि हो गया, आपको एक जस्ट फुटबॉल की आवश्यकता है, उसमें बहुत ज्यादा एक्सपेंस नहीं लगता है, तो क्या उसके माध्यम से हमें करना चाहिए, एक बहुत बड़ा प्रश्न है। कल्चरल, कल्चरल अगर आप देखो जैसे कि केरला हो गया, बोट रेस काफी ज्यादा फेमस है, कल्चरली जो स्पोर्ट्स रिलेटेड है, क्या उसके बेसिस पर हमें कर देना चाहिए। अगेन कल्चर में भी आप देखिए तो देश भर में कितने सारे स्पोर्ट्स आपको इससे रिलेटेड देखने को मिलेंगे। तो ये बहुत ही बड़ा मुश्किल प्रश्न है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपको क्या लगता है कि क्या एक नेशनल स्पोर्ट होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए, इसका रीजन क्या है? प्लीज आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं डेफिनेटली आपके जो कमेंट्स हैं उसको पढ़ूंगा। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम Hockey की बात कर रहे हैं, आपने पूरा मैच अभी देखा होगा Hockey वगैरह के अंदर, क्या बता सकते हो, आपने देखा है ना कि अचानक से कई बार सब्सटीट्यूशन किया जाता है, मतलब फील्ड पर तो ग्यारह प्लेयर होते हैं एक टीम से, तो वहां पर अगर किसी को अंदर भेज दिया जाता है और एक नए प्लेयर को उतारा जाता है, तो जो सब्सटीट्यूशन होता है वो कितना लिमिट है उसकी, Hockey के अंदर कितनी बार सब्सटीट्यूशन किया जा सकता है प्लेयर्स का, क्या आप बता सकते हो? इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप उनसे जुड़ सकते हैं। और अगर आप studyIQ को सपोर्ट करना चाहते हैं, simply click on the join button, वहां पर आप हमें सपोर्ट कर पाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.